हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे न्यू पैटर्न इंग्लिश क्वेश्चन सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए। और ये क्वेश्चन बैंक पीओ एग्जाम में, पीजीडीएफ एग्जाम में और क्लरिकल एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इस समय इस तरह के क्वेश्चंस का ट्रेंड चल रहा है, तो इन क्वेश्चंस को हम देखेंगे। देखिए, ये रिसेंटली पूछे गए थे, ये क्वेश्चन कॉलम बेस्ड क्वेश्चन है ये। और इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पर एक कॉलम दिया है, यहाँ पर एक कॉलम दिया है, कॉलम वन एंड टू। और यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन सेंटेंस दिए हैं, ए, बी और सी। ठीक है, उसी तरीके से यहाँ पर सेंटेंस दिए हैं डी, ई और एफ। तो इन सेंटेंसेस को मिक्स एंड मैच करके करेक्ट सेंटेंसेस आपको बनाना है। तो जो सेंटेंस करेक्ट होगा ग्रामेटिकली भी वो करेक्ट होना चाहिए और कॉन्टेक्चुअली भी करेक्ट होना चाहिए। इस चीज़ को आपको समझना है कि सेंटेंस दोनों तरीके से करेक्ट होना चाहिए, उसकी ग्रामर भी करेक्ट होनी चाहिए और किस कॉन्टेक्स्ट में वो बोला जा रहा है उसका कॉन्टेक्स्ट भी करेक्ट होना चाहिए। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहां से मैं पढ़ता हूं, it is largely due to encroachments by human. अब देखिए, इस सेंटेंस के साथ, यहां पर इस सेंटेंस के साथ कौन सा सेंटेंस जुड़ सकता है, कौन सा सेंटेंस नेचुरली जा सकता है। अब देखिए, it is largely due to encroachments by human is not justified at all. इसके साथ ये सेंटेंस नहीं जाएगा, इसके साथ ये वाला सेंटेंस जा सकता है, ई वाला। It is largely due to encroachments by human that leads to man animal conflicts. इस सेंटेंस का मतलब क्या है? इस सेंटेंस का मतलब ये है कि इंक्रोचमेंट जो होता है, अतिक्रमण जो होता है, ह्यूमन बीइंग जो होते हैं वो ह्यूमन जो है वो एनिमल टेरिटरी में घुस जाते हैं, ठीक है, या एनिमल टेरिटरी को डिस्टर्ब करते हैं, उसकी वजह से मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं, मैन एनिमल में डिस्प्यूट क्रिएट होते हैं। तो ये इसका मतलब है। तो ये सेंटेंस इस सेंटेंस के साथ जुड़ रहा है, यानी इसका कॉन्टेक्स्ट सही है, क्योंकि इसमें हम इंक्रोचमेंट की बात कर रहे हैं और इसमें हम मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट की बात कर रहे हैं। तो ये दोनों सेंटेंस जुड़ सकते हैं, यानी कॉन्टेक्स्ट इन दोनों सेंटेंसेस का सही है। It is largely due to encroachments by human that leads to man animal conflict. Man animal में कॉन्फ्लिक्ट क्यों होता है? इंक्रोचमेंट की वजह से होता है। लार्जली इंक्रोचमेंट की वजह से मैन एनिमल में कॉन्फ्लिक्ट होता है। तो इन दोनों सेंटेंसेस का कॉन्टेक्स्ट तो सही है, लेकिन यहां पर देखिए इंक्रोचमेंट्स क्या है, एक नाउन है, और नाउन कैसी है, ये प्लूरल है। ठीक है, नाउन ये है, ये प्लूरल है। तो इसलिए यहां पर ये जो लीड वर्ड आ रहा है ये किसके लिए आ रहा है? लीड वर्ड के पहले यहां पर एक रिलेटिव प्रोनाउन है, और रिलेटिव प्रोनाउन के बाद जो वर्ब आती है वो रिलेटिव प्रोनाउन से पहले वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है। इसको आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए।
ये एक रिलेटिव प्रोनाउन है और रिलेटिव प्रोनाउन के बाद वाली जो वर्ब होती है वो उसके पहले वाले सब्जेक्ट, जिसको हम एंटीसीडेंट बोलते हैं ग्रामर में, उसके अकॉर्डिंग आती है। अब इसमें सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का रूल अप्लाई होगा। चूंकि इंक्रोचमेंट्स जो है ये प्लूरल है, इसलिए वर्ब यहां पर जो आएगी वो प्लूरल में आएगी, यानी लीड्स ना होते हुए ये होगा लीड। तो ये सेंटेंस कॉन्टेक्चुअली तो करेक्ट है लेकिन ग्रामेटिकली रॉन्ग है, तो इसलिए ये कॉम्बिनेशन इसमें नहीं बनेगा। दूसरा देखते हैं, stubble burning has always been one of the pressing issues of environmental protection. अब देखिए इस सेंटेंस को मैंने इस सेंटेंस के साथ क्यों जोड़ा, इसको मैंने इसके साथ नहीं जोड़ा क्योंकि इसके साथ इसका एक नेचुरल कॉम्बिनेशन नहीं बनेगा। Stubble burning has always been is not justified at all, यानी इसका इसके साथ कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा, बी का डी के साथ कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा है, इसका इसके साथ कॉम्बिनेशन बन रहा है कि स्टबल बर्निंग जो है वो हैज ऑलवेज बीन, मतलब हमेशा रही है, one of the pressing issue of environmental protection. Environmental protection का एक, एक क्रूशियल इशू रहा है स्टबल बर्निंग। स्टबल होता क्या है? जैसे, जैसे जो फसल होती है, जो हार्वेस्टिंग होती है, फसल है, कोई भी, कोई भी फसल है, गेहूं की फसल है, ज्वार की फसल है, कोई भी फसल है, उसको जब हम काट लेते हैं तो नीचे जो बचता है, लकड़ी के जो, जिनको क्या बोलते हैं, लकड़ी के कुछ पार्ट्स बचते हैं नीचे मोटे मोटे से फसल काटने के बाद, दैट इज कॉल्ड स्टबल। ठीक है, तो ये सेंटेंस यानी बी सेंटेंस एफ सेंटेंस के साथ कॉन्टेक्चुअली तो करेक्ट है लेकिन ग्रामेटिकली करेक्ट नहीं है। देखिए वन ऑफ द के बाद हम जो नाउन लगाते हैं वो कैसी लगाते हैं, प्लूरल लगाते हैं, यानी यहां पर इशू के स्थान पर इश्यूज होना चाहिए। ठीक है, तो ये भी आपका गलत हो गया। अब इसको देखते हैं तो ये सेंटेंस बाकी का बचा है, ये सेंटेंस केवल और केवल इस सेंटेंस के साथ ही मिक्स एंड मैच हो सकता है। To carelessly kill animals that threaten, देखिए यहां पर ये वर्ब जो दी है ये सही दी है। मैंने अभी आपको बताया था कि रिलेटिव प्रोनाउन के बाद वाली वर्ब उसके पहले वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है, यानी सब्जेक्ट और वर्ब यहां पर ये, ये सब्जेक्ट और वर्ब मिले हुए हैं। ठीक है, तो एनिमल्स चूंकि प्लूरल है इसलिए वर्ब भी यहां पर प्लूरल आएगी, तो ये सही है। To carelessly kill animals that threaten is not justified at all, ये सेंटेंस सही है, ये ग्रामेटिकली भी सही है और कॉन्टेक्चुअली भी सही है। मतलब इसका मतलब क्या है, इस सेंटेंस का मतलब है कि to carelessly kill animals, animals को मारना निर्दयता के साथ, जो हमें थ्रेटन करते हैं, जो हमें इंटिमिडेट करते हैं, जो डेंजरस हो सकते हैं, उन एनिमल्स को मारना जस्टिफाइड नहीं है, फेयर नहीं है।
तो सी और डी यहां पर आपका सही आंसर होगा। इस तरीके से इन सेंटेंसेस को करना होता है। यहां पर मैंने वर्ड मीनिंग्स दिए हैं। इंक्रोचमेंट का अर्थ होता है इलीगल इंट्रूजन और एंट्री, कहीं पर आ, बिना किसी लीगल परमिशन के घुस जाना, अतिक्रमण इसको हिंदी में बोलते हैं, तो इसको हम बोलेंगे इंक्रोचमेंट। स्टबल क्या होता है? स्टबल होता है स्टॉक्स और स्ट्रॉस, <coughs> सॉरी। कैलसली क्या होता है? कैलसली होता है हार्टलेस या इनसेंसिटिव, थ्रेटन, इंटिमिडेट करना, डराना, डराना sorry, justified, fair, conflict, disagreement और प्रेसिंग इशू मतलब क्रूशियल इशू, इंपॉर्टेंट इशू जिस पर एक्शन लेने की जरूरत है। तो यहां पर आपका आंसर होगा सेकंड, यानी सी और डी। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। यहां पर भी मैं वर्ड मीनिंग्स एक्सप्लेन करूंगा आपको। देखिए, stringent fines can act as a deterrence. देखिए, फाइन का फाइन का रिलेशन किससे है? हम किस चीज पर फाइन लगाते हैं? हमारे ऊपर फाइन तब लगाया जाता है जब हम किसी चीज को वायलेट करते हैं, ठीक है। यानी इन दो सेंटेंस में एक नेचुरल कोरिलेशन है, तो इसलिए इस सेंटेंस को मैं इसी सेंटेंस के साथ मिक्स एंड मैच कर रहा हूं, क्योंकि इनमें एक कोरिलेशन है, इनमें एक लॉजिकल कनेक्शन है। Stringent fine can act as a deterrence against violation because as of now fines are nominal. ये सेंटेंस सही है। इसका मतलब ये है कि यदि आप कम फाइन लगाते हैं, सपोज किसी ने रेड लाइट क्रॉस कर दी और आपने उससे फाइन लिया दस रुपए का, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जो फाइन का अमाउंट है वो बहुत नॉमिनल है। और कोई रेड लाइट क्रॉस कर देता है और उससे आप फाइन लेते हैं एक हजार रुपए, तो नेक्स्ट टाइम वो काफी सोचेगा रेड लाइट को क्रॉस करने से पहले, यानी वो एक डिटरेंस की तरह काम कर सकता है। Stringent fine can act as a deterrence यानी discouragement against violation because as of now fines are nominal. ठीक है, तो इसके साथ ए के साथ ई सेंटेंस यहां पर एकदम करेक्ट है। नेक्स्ट हम देखते हैं developed country need to commit fund so. अब सो के साथ हम क्या जोड़ते हैं? दैट जोड़ते हैं, तो यहां पर दैट जुड़ जाएगा। Developed country need to commit, यहां पर देखिए नीड सही है कि नहीं है? नीड यहां पर सही है, क्योंकि कंट्रीज जो है ये प्लूरल नाउन है। Developed countries need to commit fund so that poor nations can cope with climate change. ये भी सही है कि डेवलप कंट्री को फंड देने की जरूरत है, उनको कुछ फंड देना चाहिए ताकि पुअर नेशन जो है वो क्लाइमेट चेंज के साथ कोप कर सके, उसका सामना कर सके। ठीक है, इसमें देखिए by not giving funds develop countries are affecting millions of people, तो ये भी सही है। तो इसमें तीनों ही कॉम्बिनेशन आपके सही हैं।
तो इसमें आंसर होगा आपका थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मेडिकल टूरिज्म इन इंडिया, इसके साथ कौन सा सेंटेंस मिक्स एंड मैच हो सकता है? या ये वाला हो सकता है ये, क्योंकि इसमें हम बोल रहे हैं has always been better than many European nations. तो इंडिया का जो मेडिकल टूरिज्म है वो दूसरे यूरोपियन नेशंस के मेडिकल टूरिज्म से अच्छा रहा है। Medical tourism in India has always been better than many European nations. तो इसमें मेडिकल टूरिज्म की तुलना हम किससे कर रहे हैं? यूरोपियन नेशंस से, जबकि तुलना हमें करनी चाहिए मेडिकल टूरिज्म की, हम कंपेयर करेंगे यूरोपियन नेशन के मेडिकल टूरिज्म से। तो यहां पर होना चाहिए has always been better than that of, यहां पर हमें लगाना चाहिए that of, तब यह सेंटेंस सही होगा। <coughs> यानी इस सेंटेंस के साथ ये वाला सेंटेंस ग्रामेटिकली रॉन्ग है। नेक्स्ट देखते हैं, travel and tourism apart from generating revenue provide ample ample of opportunities and employment. ये जुड़ तो सकता है लेकिन इसमें एम्पल के बाद ऑफ ये गलत है। Increased small, smart, uh, increased smartphones and internet uh, penetration have contributed in reduction of online booking. देखिए स्मार्टफोन की वजह से और इंटरनेट पेनिट्रेशन की वजह से ऑनलाइन बुकिंग बढ़ती है, घटती नहीं है। तो ये सेंटेंस ग्रामेटिकली तो सही है लेकिन कॉन्टेक्चुअली गलत है, इसलिए इसमें आंसर होगा आपका none of these. Next question देखते हैं, mob vigilantism has been has been the law to preventing future licence instances of violence. इसमें टू के बाद यहाँ आईएनजी फॉर्म नहीं आएगी, इसलिए ये नहीं जुड़ेगा इसमें। सेकंड देखते हैं, punitive elements is needed in, नहीं नहीं इसके साथ ये जुड़ेगा, punitive element is needed in the law, हाँ इसके साथ ये नहीं जुड़ पाएगा। <coughs> इसके साथ देख, देखते हैं, mob vigilantism has been only one facet of problem arising out of illiteracy. A और एफ जुड़ रहे हैं यहां पर। It is the principal obligation of authorities who are conferred. देखिए किसी को हम लीगल पावर देते हैं तो उसके लिए हम बोलते हैं कन्फर्ड विद, तो यहां पर यह सेंटेंस नहीं जुड़ेगा। इसमें केवल ए और एफ सही है, ए और एफ इसमें सही है। इसका आंसर होगा फर्स्ट। मॉब का अर्थ होता है क्राउड, विजी विजिलेंटिज्म का मतलब होता है लॉ इन्फोर्समेंट, मतलब लॉ को लगा देना, भले ही आपके पास लीगल अथॉरिटी नहीं है लेकिन लॉ को लगा देना। कन्फर्ड विथ मतलब किसी को कुछ देना, चेक मतलब स्टॉप करना, इंस्टेंसेस मतलब घटनाएं, एन एग्जाम्पल ऑफ अकरेंस, ठीक है। प्रिवेंट, स्टॉप, प्यूनिटिव क्या होता है? प्यूनिटिव मतलब पीनल यानी सजा से संबंधित। तो ये सारे वर्ड मीनिंग्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Although the cause of distress in agriculture are many, the most important is the slow growth of farmers income. ये सही है इसमें ए और ई। ए और ई सही है। नेक्स्ट देखते हैं, input cost in agriculture have increased manifold but, but the net return haven't. Net return के साथ हैव, नेट रिटर्न सिंगुलर है इसलिए हैव नहीं आएगा, यानी ये नहीं जुड़ेगा इसमें। ए और ई जुड़ जाएगा इसमें, इसको जोड़ देखते हैं। The agriculture based economy needs high income for the farmers who need 1.25 billion population, ये भी जुड़ जाएगा, यानी ए ई और सी एफ इसमें सही आंसर होगा आपका। ठीक है, ये एरर के क्वेश्चन है और दो एरर हैं इसमें। इस तरह के क्वेश्चन आपसे क्लरिकल एग्जाम और बैंक पीओ एग्जाम दोनों में ही पूछे जा सकते हैं। तो यहां से देखते हैं, while Switzerland has all already begun sharing foreign client detail on evidence of wrong doing, on evidence of wrong doing provide, provided होना चाहिए ये, provided by India, provided by India and some other countries, it has agreed to further expand its cooperation on India's fight against black money, against black money by a new pact या through a new pact। ठीक है, तो यहां पर होना चाहिए थ्रू या with a new pact for automatic information exchange. तो इसमें बी और ई ये गलत हैं आपके। अभी मैं एक्सप्लेन करता हूं इसको। बी और ई इसमें आंसर होगा। देखिए इस सेंटेंस का मतलब क्या है। इस सेंटेंस में ब्लैक मनी की बात हो रही है। काफी सारे इंडस्ट्रियलिस्ट लोग जो हैं आ, वो ब्लैक मनी को स्विट्जरलैंड की बैंक्स में रखते हैं, तो उसकी इसमें बात हो रही है। While Switzerland has already begun sharing foreign client detail on evidence of wrongdoing provided by India. देखिए स्विट्जरलैंड ने ये बोला है कि स्विट्जरलैंड जो है, स्विट्जरलैंड की गवर्नमेंट जो है वो तैयार हो गई है कि वो उन क्लाइंट के डिटेल शेयर करेगी जिनको इंडिया ने प्रोवाइड किया है, जिनका, जिनका अकाउंट इंडिया ने प्रोवाइड किया है, क्योंकि इंडिया बोलता है कि इनके अकाउंट में ब्लैक मनी हो सकता है, तो उनका जो डिटेल है वो स्विट्जरलैंड शेयर करने के लिए तैयार हो गया है। By India and some other country it has agreed to further expand its cooperation. और स्विट्जरलैंड ने बोला है कि हम अपना कॉपरेशन, अपना सहयोग इंडिया के लिए और फर्दर एक्सपेंड करेंगे। आ, किस चीज में? On India's fight against black money.
इंडिया की जो फाइट है ब्लैक मनी के अगेंस्ट, उसमें हम आ, उसको कॉपरेट करेंगे। कॉपरेट किस चीज के द्वारा करेंगे? Through a new pact, on a new pact नहीं, थ्रू अ न्यू पैक्ट। जो अग्रीमेंट है, पैक्ट का मतलब होता है एग्रीमेंट, ठीक है। A new pact for automatic information exchange. Automatic information exchange एक पैक्ट का नाम है, एक एग्रीमेंट का नाम है, और इस एग्रीमेंट के द्वारा स्विट्जरलैंड अपना कॉपरेशन एक्सटेंड करेगा। इस एग्रीमेंट में ये लिखा हुआ है कि स्विट्जरलैंड इंडिया की मदद करेगा ब्लैक मनी को ट्रेस आउट करने में, ठीक है। I hope ये अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। सेंटेंस आपको पूरे अच्छे तरीके से समझ में आना चाहिए। तो यहां पर जो सही आंसर होगा वो होगा B and E. Next question देखते हैं। The humanoid robots would be introduced in Chennai airport with a trial basis. देखिए, यदि आप रीडिंग करते हैं रेगुलर बेसिस पर तो आपको गलतियां जो है, स्पॉटिंग एरर जो है, वो बहुत जल्दी पकड़ में आ जाती है। जैसे यहां पर देखिए, विद ए ट्रायल बेसिस नहीं होता। किसी चीज को जब हम करते हैं तो हम कहते हैं कि ऑन ए ट्रायल बेसिस। तो ये जो पार्ट है ये गलत है, यहां पर विद ए ट्रायल बेसिस नहीं होगा, ऑन ए ट्रायल बेसिस होगा। And if the passengers take a liking to the new robotic service, then we should gradually increase the number, said the AAI official. एक ऑफिशियल बोल रहा है कि ह्यूमनॉइड रोबोट को हम यूज करेंगे चेन्नई एयरपोर्ट में, ट्रायल बेसिस पर शुरू करेंगे। और passengers take a liking, take a liking क्या है? एक फ्रेज है, एक इडियम है। टेक ए लाइकिंग मतलब उस चीज को पसंद करना। यदि पैसेंजर्स उस चीज को पसंद करते हैं तो new robotic service then we should नहीं होना चाहिए, क्योंकि शुड का मतलब होता है चाहिए, हमें ऐसा करना चाहिए। यहां पर आप ये नहीं बोल रहे हैं कि हमें ऐसा करना चाहिए, यहां पर आप बोल रहे हैं कि हम ऐसा करेंगे। We, we would gradually increase the number, तो यहां पर शुड के स्थान पर आपका वुड होना चाहिए। तो इसमें भी आपका आंसर है, एक तो हो गया बी और एक हो गया आपका ई। तो इसमें भी आपका आंसर बी और ई होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। द यूनियन कैबिनेट, देखिए ये होना चाहिए chaired by prime minister. Union cabinet जिसको प्राइम मिनिस्टर के द्वारा चेयर किया जाता है, ये एक्चुअली पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन है और पैसिव वॉइस में हम ईडी फॉर्म लगाते हैं। The union cabinet chaired by prime minister, तो यहां पर एक तो ये ए गलत हो गया आपका, ठीक है, ये आपका होना चाहिए चेयर्ड, ठीक है। The union cabinet chaired by prime minister has approved the signing of a N होना चाहिए यहां पर actually, of M O U between India and Bahrain on cooperation in the field of health care and a working group, on a working group will के साथ हैज कभी नहीं आता।
विल हैव होता, हो सकता है या विल बी सेटअप होगा, ये विल बी सेटअप, ठीक है। तो यहां पर आपका डी, ए और डी इसमें गलत है, आपका आंसर होगा ई। चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं। Russia has been banned from, from क्या होता है? फ्रॉम एक प्रपोजिशन होता है, प्रपोजिशन के बाद हम आईएनजी फॉर्म लगाते हैं। तो एक तो आपका ये वाला पार्ट गलत हो गया, यानी बी वाला पार्ट गलत हो गया। यहां पर होना चाहिए कंपीटिंग, क्योंकि प्रपोजिशन के बाद हम आईएनजी फॉर्म लगाते हैं वर्ब में, ठीक है। Uh, by the International Olympic Committee, but Russian athlete who can prove, uh, they are clean would be, would be के बाद अलाउड होगा यहाँ पर ये। तो इसमें भी आपका एक तो बी गलत हो गया और एक आपका ई गलत हो गया, ठीक है, ये होगा अलाउड। इसमें भी आपका आंसर होगा बी और ई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In case a scheme, uh, that you hold has been, has been के साथ थर्ड फॉर्म लगाते हैं हम, तो एक पार्ट आपका ये गलत हो गया, आपका बी गलत हो गया एक तो। Will be from the original investment date and the gain और the loss will be calculated. Calculated के बाद हम बाय लगाते हैं, इसको हम कैलकुलेट करेंगे इसके द्वारा, ठीक है। कैलकुलेटेड बाय रिड्यूसिंग, मतलब इस चीज को हम कैलकुलेटेड, कैलकुलेट करेंगे by reducing the investment cost from the redemption cost. Redemption cost में से इन्वेस्टमेंट कॉस्ट घटा के हम इसको कैलकुलेट करेंगे। कैलकुलेटेड बाय, यहां पर होना चाहिए बाय। तो बी, एक तो आपका बी गलत हो गया, मर्ज्ड होगा, और एक आपका डी गलत हो गया, बी और डी इसमें गलत है, डी आपका आंसर होगा, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने इसमें 10, अ, सेंटेंस लिए हैं और ये 10 के 10 सेंटेंस बैंक पीओ में भी आ सकते हैं, क्लरिकल एग्जाम में भी आ सकते हैं। ये कॉमन क्वेश्चन है और आई होप काफ़ी कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर हुए, हुए होंगे किस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना है। और इसी तरह के वीडियो मैं आगे भी अपलोड इस कोर्स में करूंगा। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.